नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। उस वक्त की बड़ी खबर आ रही है Maharashtra से। BJP नेता kirit somaiya के ऊपर हमला करने वाले आठ शिव सैनिकों ने पुलिस के सामने किया है आत्मसमर्पण। आपको बता दें कि अभी तक Shiv sena के जिन लोगों ने, कार्यकर्ताओं ने kirit somaiya के साथ मारपीट की थी और जान लेने की कोशिश की थी kirit somaiya की, अभी तक इन बातों से नकारा जा रहा था शिव सैनिकों की तरफ से और कहने की कोशिश की जा रही थी कि हम सिर्फ kirit somaiya से बात करना चाहते थे। पर इसी बीच अब जिस तरीके से पुलिस की कार्रवाई आगे बढ़ी है और BJP के नेताओं की तरफ से लगातार इस बात को उठाया गया है, वीडियो तमाम वायरल हुई है और सच्चाई निकलकर सामने आई है, तो अब Shiv sena के कार्यकर्ता और पुणे जिले के अध्यक्ष संजय मोरे ने भी इस चीजों को कबूल लिया है। आठ शिव सैनिकों ने इस बात को माना है कि हाँ, उन्होंने kirit somaiya को जान से मारने की कोशिश की थी और इसी के चलते पुलिस के सामने आत्मसमर्पण किया गया है। ये बड़ी बात है कि जिस तरीके से Maharashtra में kirit somaiya ने Sanjay Raut और uddhav thackeray और तमाम उन बड़े नेताओं की पोल पट्टी खोली है कि किस तरीके से Maha Vikas Aghadi सरकार के द्वारा सौ करोड़ और हजार करोड़ और कभी बीएमसी में नब्बे करोड़ रुपए के घोटाले किए जा रहे हैं। और इसी के चलते जिस तरीके से बौखला गए थे अभी कुछ दिन पहले, अगर हम बात करें कि जब BJP के नेता kirit somaiya पुणे की नगर निगम पालिका में गए और वहां पर केस दर्ज, दर्ज कराने के लिए कि किस तरीके से Maha Vikas Aghadi सरकार में नेता और राज्यसभा सांसद Sanjay Raut के करीबी संजय पाटेकर जैसे लोगों को फर्जीवाड़े के तहत पहले कोविड सेंटर, किस कोविड सेंटर का पूरा डील दी जाती है और उसके बावजूद भी किस तरीके से जनता के पैसों से खिलवाड़ किया गया, लोगों की जान से खिलवाड़ खिलवाड़ किया गया। और उस बात की सच्चाई यानी कि सौ करोड़ रुपए के घोटाले को लेकर अगर खुलासा किया kirit somaiya ने, तो इसी को लेकर किस तरीके से बौखला गए Shiv sena के कार्यकर्ता और इसी के चलते कई मारपीट करने की कोशिश ही क्या मारपीट की गई kirit somaiya के साथ, उन्हें जान से मारने की कोशिश भी की गई और उसके बाद वो जिंदा बच गए। अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया kirit somaiya को और उसके बाद उन्होंने इस बात को साफ तौर पे कहा था कि किस तरीके से Shiv sena के सौ से ज्यादा गुंडों ने kirit somaiya को जान से मारने की कोशिश की थी। उस वक्त पे बेशक Shiv sena के जो कार्यकर्ता हैं उन्होंने इस बात को मानने से इनकार कर दिया और कहा गया कि हमने ऐसी चीजें, हमने ऐसी हरकतें नहीं की, हम सिर्फ kirit somaiya से बात करना चाहते थे। पर आज लगातार सोशल मीडिया पर वीडियोस वायरल हो रहे हैं कि किस तरीके से Shiv sena के पुणे के जिला अध्यक्ष संजय मोरे और तमाम जो आठ लोग हैं जिन्होंने पुलिस के सामने आत्मसमर्पण किया है, इस बात को मान लिया है कि कैसे BJP नेता kirit somaiya को जान से मारने की कोशिश की। जहां एक तरफ Shiv sena के कार्यकर्ताओं ने इस बात को कबूला है कि किस तरीके से उन्होंने kirit somaiya को जान से मारने की कोशिश की, तो वहीं अब चीजें निकलकर सामने आ रही हैं कि अब मुश्किलें बढ़ सकती हैं Shiv sena की और Sanjay Raut की, क्योंकि Sanjay Raut ही Sanjay Raut के ऊपर ही 100 करोड़ रुपए के मामले का, पूरे घोटाले का इल्जाम लगाया गया, यानी कि जो खुलासा किया गया 100 करोड़ रुपए के घोटाले का, और यही बड़ा कारण था जिसके चलते Shiv sena की जो कार्यकर्ता हैं वो इस तरीके से बौखला गए और हमला किया BJP के नेता kirit somaiya. kirit somaiya BJP के पूर्व लोकसभा के सांसद हैं और जिस तरीके से पुराने दिनों की भी बात करें और या फिर जब से 2019 से Maha Vikas Aghadi सरकार Maharashtra में बनी है तब से ही kirit somaiya ने Maha Vikas Aghadi सरकार के कई नेताओं के जो घोटाले हैं उनका पर्दाफाश किया है, चाहे फिर वो Sanjay Raut हों, uddhav thackeray हों या फिर तमाम और प्रवीण राउत जैसे लोग हों या फिर तमाम और बड़े नेता अजीत पवार जैसे, और या फिर 100 करोड़ रुपए की घोटाले का मामला हो, लेन देन का मामला हो, जिस तरीके से Maharashtra के पूर्व गृह मंत्री 100 करोड़ रुपए के लेन देन की बात कर रहे थे, इस बीच में भी kirit somaiya ने ट्वीट करके कहा था कि अगर 100 करोड़ रुपए के मामले की बात है तो कम से कम 100 दिन तो अनिल देशमुख को जेल में रखना बनता है और उनसे पूछना चाहिए कि किस तरीके से ये 100 करोड़ रुपए का लेन देन हुआ और ये 100 करोड़ रुपया कहां कहां गया। आपको बता दें कि ये पहली बार नहीं है कि kirit somaiya ने Maha Vikas Aghadi सरकार के नेताओं का पर्दाफाश किया हो। कई बार kirit somaiya Maha Vikas Aghadi सरकार के नेताओं की पोल पट्टी खोल चुके हैं, चाहे फिर वो प्रताप सरनायक की बात हो, जब Maha Vikas Aghadi सरकार के ही इतने बड़े नेता के घर पाकिस्तान के क्रेडिट कार्ड मिलते हैं, इसको लेकर भी खुलासा किया गया था kirit somaiya की तरफ से। या फिर अभी यानी कि जिस तरीके से अनिल परब के बंगले की बात हो जो कि इलीगली बना हुआ था, उसको लेकर भी खुलासे किए गए kirit somaiya की तरफ से, और उस ब-, उस बंगले पर भी बुलडोजर चलवाने का काम kirit somaiya की तरफ से किया गया। अगर बात हम बीएमसी में घोटाले की बात करें तो जब से Maha Vikas Aghadi सरकार तो 2019 नवंबर के महीने से सरकार Maharashtra में बनी है और उसके बाद लगातार जितने भी घोटाले Maha Vikas Aghadi सरकार में हुए हैं उन सभी का पर्दाफाश kirit somaiya ने किया है, चाहे फिर वो uddhav thackeray की बीवी रश्मि ठाकरे का लैंड घोटाला हो या फिर, अ, Sanjay Raut की बीवी वर्षा राउत के घोटाले की बात हो, पीएमसी बैंक के घोटाले की बात हो, तमाम ऐसे घोटाले हैं जिनका पर्दाफाश किया है, वो भी डॉक्यूमेंट के साथ। हर चीज जो बात, हर चीज हर घोटाले को लेकर अगर बात की गई है kirit somaiya की तरफ से तो वो दस्तावेजों के आधार पर की गई है और यही बड़ा कारण है कि अभी कुछ दिन पहले जब kirit somaiya सरकारी दफ्तर में कुछ डॉक्यूमेंट चेक करते नजर आए तो वो फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जिसमें Maha Vikas Aghadi सरकार ने कई बार फंसाने की कोशिश की kirit somaiya को और कहा कि कैसे वो सरकारी दस्तावेज में किसी अधिकारी की कुर्सी पर बैठे हैं। उस वक्त पे भी प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने कहा था कि सरकारी ऑफिस किसी के बाप की जागीर नहीं है, कोई कहीं पर भी जाके डॉक्यूमेंट चेक कर सकता है। और यही बड़ा कारण है कि आज अगर Maha Vikas Aghadi सरकार के घोटाले निकलकर सामने आ रहे हैं तो चाहे Sanjay Raut हों, क्योंकि अभी लगातार Maharashtra में Uddhav thackeray के करीबी और Sanjay Raut के करीबी जो नेता हैं या फिर जो लोग हैं उनके घर पे ईडी लगातार छापेमारी कर रही है। बड़े सबूतों के तहत उन लोगों के ऊपर कार्रवाई भी की जा रही है, चाहे फिर वो फर्जीवाड़ा से दिए गए कॉन्ट्रैक्ट हो, कोरोना के चलते अस्पतालों में बड़ी सेंधमारी की गई हो या फिर बड़े घोटाले किए गए हो या फिर 100 करोड़ रुपए से ऊपर का मामला हो, इन सभी को लेकर आज Maha Vikas Aghadi सरकार Maharashtra में घिरी हुई है। और यही बड़ा कारण है कि जहां Shiv sena के जो लोग हैं यानी कि कार्यकर्ता हैं वो पूरी तरीके से बौखलाए हुए हैं। पर बहरहाल बात बड़ी ये है कि अब जिस तरीके से Shiv sena के कार्यकर्ताओं ने आत्मसमर्पण कर दिया है पुलिस के सामने, अब चीजें निकलकर सामने आएंगी कि आखिरकार ये जो कार्यकर्ता हैं ये किस पर्पज से वहां पर पहुंचे, क्योंकि kirit somaiya जिस वक्त पे पुणे के नगर निगम पहुंचे उन्होंने कहा कि जब मैं अंदर गया, यानी कि जब मैं पीएमसी के अंदर गया वहां पर कोई भी नहीं था, बस दो लोग थे और जब मैं वापस आया तो वहां पर भीड़ खड़ी हुई थी मुझे जान से मारने के लिए। अब लगातार सवाल ये खड़ा हो रहा है कि जो वीडियो वायरल सामने आ रहे हैं, चीजें निकलकर सामने आ रही हैं, तो ये भीड़ को किसने भेजा था kirit somaiya को मारने के लिए और कौन सा बड़ा नेता और कौन से वो लोग हैं जिन्होंने इन कार्यकर्ताओं से कहा कि जाइए kirit somaiya को मार दीजिए या फिर kirit somaiya के साथ हाथापाई कीजिए। अब एक एक करके सारी सच्चाई सामने आने वाली है, क्योंकि जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की तरफ से पहले ही इस पूरे मामले को पुलिस स्टेशन में दर्ज कराया जा चुका है और उसी के चलते पुलिस ने पहले ही 60 से 70 लोगों के ऊपर केस दर्ज किए थे और अब जाके 8 शिवसैनिकों ने आत्मसमर्पण कर दिया है। अब धीरे धीरे वो सभी सामने, सभी लोग सामने आएंगे जिन्होंने kirit somaiya को जान से मारने की कोशिश की। आपको बता दें कि जिस दिन kirit somaiya के ऊपर जानलेवा हमला हुआ उसके बाद शिवसैनिकों की तरफ से लगातार इस बात को मानने से इनकार किया गया, तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल से लेकर BJP के तमाम नेताओं ने घोर निंदा की थी एमवीए सरकार की, Maha Vikas Aghadi सरकार की, क्योंकि जहां एक तरफ आदित्य ठाकरे जो कि एमवीए सरकार में एक बड़े पद पर नेता हैं, उन्होंने कहा था कि हमारे देश में सवाल पूछना कभी-कभी बड़ा बुरा हो जाता है, उनके ऊपर केस बड़ा गुनाह हो जाता है। और आज अगर Maharashtra में Maha Vikas Aghadi सरकार के ऊपर कोई उंगली उठा दे और सच्चाई निकाल के सामने रख दे तो किस तरीके से जान से लेने के देने पड़ सकते हैं, आज ये पूरे देश की जनता देख रही है। क्योंकि ये पहली बार नहीं है कि इस तरीके से शिवसैनिकों की तरफ से या फिर Maha Vikas Aghadi और uddhav thackeray की सरकार की तरफ से इस तरीके की चीजें की गई हों। अभी बस थोड़े दिन पहले की बात है जब किसी एक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ने सोशल मीडिया पर रश्मि ठाकरे यानी कि uddhav thackeray की बीवी का फोटो लिखकर ये डाल दी कि ये Maharashtra की राबड़ी देवी हैं। राबड़ी देवी जी बिहार की मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री, अगर उनकी फोटो डाल दी तो इसी को लेकर किस तरीके से बौखला गए थे Shiv sena के लोग और uddhav thackeray और उस व्यक्ति के ऊपर एफआईआर यानी कि प्राथमिकी दर्ज करा दी थी। तो जिस तरीके से लोकतंत्र की बात की जाती है Maha Vikas Aghadi सरकार की तरफ से, और दूसरी तरफ Maha Vikas Aghadi सरकार के जो नेता हैं वो खुद ही लोकतंत्र पर नहीं चलते हैं और जो भी सरकार के खिलाफ बोलने की कोशिश करता है या फिर सरकार के जो काले कारनामे हैं, घोटालों को उजागर करता है, Maha Vikas Aghadi या Shiv sena के जो कार्यकर्ता है या नेता है वो हमेशा उसके ऊपर ही सवाल उठाते हैं, चाहे फिर वो Sanjay Raut हों या फिर बड़े और भी बड़े नेता हों। कभी वो ईडी को लेकर कहते हैं कि ईडी केंद्र सरकार के इशारों पर काम कर रही है, पर जिस तरीके की चीजें आज Maharashtra से निकलकर सामने आ रही हैं और यही बड़ा कारण है कि आज देश भर की जनता kirit somaiya के साथ खड़ी हुई दिखाई दे रही है और सवाल पूछे जा रहे हैं Maha Vikas Aghadi सरकार से। खैर, इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।